जयस कार्यकर्ताओं ने मंत्री उषा ठाकुर द्वारा दिए गए राष्ट्रद्रोह वाले बयान का विरोध शुरू कर दिया है। जयस कार्यकर्ताओं ने धार में ज्ञापन सौंप कर मंत्री के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की मांग की है। पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर द्वारा महू में आदिवासी संगठन जयस को राष्ट्रद्रोही संगठन बताने वाले बयान ने तूल पकड़ लिया है। मंत्री उषा ठाकुर के इस बयान का आदिवासी समाज ने कड़ा विरोध दर्ज करवाते हुए उनके इस्तीफे की मांग की है। जयस कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी करते हुए धार पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंप मंत्री उषा ठाकुर और विकास जाट के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की मांग की है।
क्या मांग की है और क्या है मामला?
आज जय आदिवासी युवा शक्ति जय एवं आदिवासी समाज द्वारा धार SP महोदय को एक ज्ञापन हमने दिया है। उक्त उस ज्ञापन में हमने मांग की है कि पिछली 19 तारीख को मध्य प्रदेश शासन की कैबिनेट मंत्री उषा ठाकुर द्वारा महू, जहां पर टंट्या मामा की मूर्ति स्थापित है, वहां पर आदिवासियों के संवैधानिक अधिकारों के लिए जो संगठन काम करता है, जयस को देशद्रोही संगठन बताया है। उसी प्रकार विकास जाट नाम का व्यक्ति सलकनपुर का, उसने भी अपनी फेसबुक आईडी से जयस को आतंकवादी संगठन बताया है। आज हमने माननीय SP साहब को जो आवेदन दिया है, उसमें हमने मांग की है कि मध्य प्रदेश में काबीना मंत्री उषा ठाकुर पर एट्रोसिटी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की जाए, सलकनपुर विकास जाट पर भी एट्रोसिटी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की जाए। इन्हीं सब मांगों को लेके आज पूरे धार जिले से लोग यहाँ पर उपस्थित हुए हैं और माननीय SP साहब को एक आवेदन दिया है।
उषा ठाकुर ने महू में पट्टा वितरण कार्यक्रम के दौरान जयस को राष्ट्रद्रोही संगठन बताने वाला बयान दिया था। मंत्री उषा ठाकुर के खिलाफ मुकदमा दर्ज न होने पर आदिवासी समाज द्वारा उग्र आंदोलन की चेतावनी दी गई है। Bureau report, MP news, Dhar.